नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? Baatein Gazab Ki में आपका स्वागत है। दोस्तों, मृत्यु के बाद क्या होता है? इस सवाल के कई सारे जवाब हो सकते हैं, लेकिन इस सवाल का सबसे आसान जवाब ये है कि मृत्यु के बाद जीवन समाप्त हो जाता है। इस दुनिया का कोई भी जीव जंतु मौत के बाद जिंदा नहीं रह सकता। लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि मृत्यु के बाद भी जीवित रहा जा सकता है तो आप क्या कहेंगे? जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, मृत्यु के बाद भी जीवित रहा जा सकता है। हमारी दुनिया में कुछ जानवर ऐसे भी हैं जो अपनी मौत के बाद भी जिंदा रह सकते हैं, और आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ जानवरों से मिलाने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि वो जानवर कौन से हैं तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप हमारे साथ इस वीडियो के आखिर तक बने रहें। और अगर वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, ये चैनल नया है और हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो प्लीज बिना देरी किए उस लाल वाले सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और घंटी बजा दीजिए। Number 8, cockroaches. ये बहुत अजीब से दिखने वाले जानवर होते हैं जो आमतौर पर घरों में गंदगी फैलाते हैं। कई लोगों को इनसे डर भी लगता है, लेकिन Cockroaches के बारे में बताया जाता है कि अगर किसी जगह पर न्यूक्लियर अटैक होता है तो उस जगह पर सिर्फ कॉकरोच बचेंगे। Cockroaches अपना सर कट जाने के बाद भी जिंदा बच सकते हैं। इनके बारे में मशहूर है कि ये अपने सिर के बिना 2 सप्ताह तक जीवित रहते हैं। ऐसा इसलिए संभव है क्योंकि कॉकरोच के शरीर में एक ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। कॉकरोच के शरीर में सिर कटने के कारण जो घाव होता है वो कुछ ही समय में खून के थक्के बनने के कारण स्वाभाविक रूप से भर जाता है। और दूसरी बात यह है कि कॉकरोच को सांस लेने के लिए अपने सिर की आवश्यकता नहीं होती है। कॉकरोच के शरीर पर छोटे-छोटे होल्स बने होते हैं जिन्हें स्पाइरेकल्स कहा जाता है। ये स्पाइरेकल्स बिना सिर वाले कॉकरोच को भी ब्रीदिंग में मदद करते हैं। हालांकि एक बिना सिर का कॉकरोच भूख के कारण मर जाएगा, लेकिन उसे ऐसा करने में कई हफ्ते लग जाएंगे। नंबर 7, Bee. मधुमक्खियों के बारे में कहा जाता है कि एक मधुमक्खी अपनी मौत के बाद भी डंक मार सकती है। इसका मतलब ये नहीं है कि एक मरी हुई मधुमक्खी उड़कर आएगी और आपको डंक मार देगी। बात यह है कि मधुमक्खी का डंक और उसके जहर की डिलीवरी करने वाला सिस्टम मधुमक्खी की मौत के बाद भी काम करता रहता है। जब एक मधुमक्खी डंक मारती है तो उसका डंक उसके शरीर से निकलकर अपने शिकार की त्वचा पर चिपक जाता है। यह एक छोटा सा अंग है जिसमें मधुमक्खी का जहर होता है। इसके साथ एक छोटी मांसपेशी होती है जिससे विष बाहर निकलता है। ये पूरी एक्शन अपने आप होती है, इसे मधुमक्खी का ब्रेन कंट्रोल नहीं करता है और इस तरह से एक मधुमक्खी अपनी मौत के बाद भी डंक मार सकती है। इसीलिए किसी मृत मधुमक्खी को उठाना सुरक्षित नहीं है। Number 6, Octopus. एक Octopus की मौत के बाद भी उसके शरीर के अंगों में प्रतिक्रियाएं होती रहती हैं, वो हिलते रहते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि Octopus का सेंट्रल नर्वस सिस्टम बहुत यूनिक और अद्भुत है। Octopus के हाथों में नर्व सेल्स पाए जाते हैं। इन सेल्स की मौजूदगी के कारण दिमागी रूप से मौत होने के बाद भी Octopus के हाथ रिस्पॉन्ड करते हैं, रिएक्ट करते हैं और इस वजह से उनमें मूवमेंट्स होती हैं। ये मूवमेंट्स Octopus की मौत के कई हफ्तों बाद तक भी हो सकते हैं। Number 5, Salamanders. सैलामेंडर हमेशा से अपने लंबे जीवन और अमरता के लिए जाना जाता है। सैलामेंडर के पास एक अस्वाभाविक क्षमता होती है। अगर सैलामेंडर के शरीर का कोई हिस्सा कट जाए तो ये उस हिस्से को फिर से रीग्रो कर सकते हैं, यानी कि इनके पास कटे हुए हिस्सों को फिर से उगाने की क्षमता होती है। कई बार तो ये फिर से उगाए गए हिस्से अपने पुराने हिस्सों की तुलना में बेहतर कार्य करते हैं। ये पूरी प्रक्रिया सैलामेंडर्स में पाए जाने वाले एक विशेष प्रोटीन के कारण होती है जो सेल्स को डुप्लीकेट करने की सुविधा देता है। ये प्रोटीन इंसानों में भी पाया जा सकता है, लेकिन बहुत कम मात्रा में। Number four, frog. बताया जाता है कि एक मेंढक के ब्रेन की मौत होने के बाद भी वो चल सकता है, घूम सकता है। दोस्तों, एक इंसान के शरीर में से अगर उसका ब्रेन निकाल लिया जाए तो उसकी मौत हो जाएगी, लेकिन यदि आप मेंढक के सिर को नुकसान पहुंचाए बिना उसके ब्रेन को बाहर निकालते हैं तो उसका व्यवहार एक आम मेंढक के समान ही होगा। यदि आप उसके पैरों को छुएंगे तो वो उछल कर दूर हो जाएगा। यदि आप उसे पानी में डालेंगे तो वह तैर कर किनारे पर आ जाएगा और बाहर निकल जाएगा। और तो और अगर आप उसे तकलीफ पहुंचाएंगे तो वो आवाज भी करेगा। ये सारी चीजें होती हैं मेंढक की पावर ऑफ रिफ्लेक्स रिएक्शन के कारण। Number three, turtle. अगर किसी जानवर का दिल काम करना बंद कर दे तो उसकी मौत हो जाती है, लेकिन टर्टल के केस में ऐसा नहीं होता है। अगर किसी टर्टल का दिल काम करना बंद कर दे तो भी वे काफी समय तक जीवित रह सकते हैं। और लॉगरहेड मस्क टर्टल तो अपने दिल की धड़कनें बंद होने के बाद भी लगभग 5000 घंटों तक जीवित रहता है। एक हार्ट का काम होता है ब्लड के माध्यम से शरीर के अंगों तक ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स पहुंचाना, लेकिन जब एक टर्टल का हार्ट काम करना बंद करता है तब वे पानी में रहकर अपनी त्वचा, गले और शरीर के बाकी अंगों से सीधे ऑक्सीजन ले सकते हैं। इसके साथ ही वे बिना ऑक्सीजन के भी अपने शरीर में एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं और अपनी इन्हीं एबिलिटीज की मदद से ये मृत्यु के बाद भी काफी समय तक जीवित रह सकते हैं। Number two, snakes. कुछ सांपों की खासियत यह है कि वे अपना सिर कटने के बाद भी आपको मार सकते हैं। सांप के सिर में नुकीले और जहरीले फैंग्स होते हैं। ये फैंग्स आपको काटने और आपके शरीर में जानलेवा जहर डालने की क्षमता रखते हैं। भले ही सांप का सिर उसके शरीर के बाकी हिस्सों से जुड़ा न हो, परंतु फिर भी वो आपको काट सकता है। सांप के चेहरे के दोनों ओर हीट सेंसिटिव गड्ढे होते हैं, जिसका उपयोग वह खतरों का पता लगाने के लिए करता है। ये हीट सेंसिटिव गड्ढे सांप की मौत के बाद घंटों तक खतरे की मौजूदगी का पता लगाने में सक्षम है। इसका मतलब है कि कटने के बाद भी सांप का सिर खुद का बचाव करता रहेगा और यदि आप इसके करीब जाते हैं तो ये आपको काट सकता है। Number one, flatworms. Flatworms को मास्टर ऑफ रीजनरेशन भी कहा जाता है, क्योंकि इनमें रीजनरेशन की बहुत स्पेशल पावर्स होती है। अगर इनके शरीर का कोई भी हिस्सा कट जाता है तो ये उसे वापस से ग्रो कर सकते हैं। अगर एक फ्लैटवर्म को बीच से काट कर दो हिस्सों में बांट दिया जाए तो दोनों हिस्से अलग-अलग ग्रो करने लगते हैं। यदि कोई आधा हिस्सा काटता है तो एक हिस्से की पूंछ बढ़ती है और दूसरे हिस्से का सिर ग्रो करने लगता है। यदि इसके 20 टुकड़े कर दिए जाए तो भी 20 नए फ्लैटवर्म्स पैदा हो जाते हैं और ये सारे फ्लैटवर्म्स दिखने में एक जैसे ही होते हैं। ये तब तक नहीं मरते हैं जब तक ये किसी संक्रमण या बीमारी की चपेट में ना आ जाएं। इसीलिए ये हमारी धरती पर रहने वाले अमर प्राणियों में से एक हैं।
तो दोस्तों, ये थे वो जानवर जो मृत्यु के बाद भी जीवित रहते हैं। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि इस दुनिया के सबसे समझदार जानवर कौन से हैं? अगर आप इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं या फिर आप हमारी वीडियो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मिलेगी जिसे जानकर, सीखकर आप अपने दोस्तों को इम्प्रेस कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कॉमेंट्स में बताएं कि इस वीडियो में आपका फेवरेट जानवर कौन सा था। हमारे साथ बने रहने का शुक्रिया।